नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कपिल गंभीर, आप देख रहे हैं Kridha Productions. दोस्तों, इस समय की एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। इस खबर से Sushant Singh Rajput Case को एक नई उम्मीद की किरण मिली है। दरअसल सीबीआई को अपना नया डायरेक्टर मिल गया है। क्या है पूरी खबर, आइए आपको बताते हैं। दरअसल Subodh Kumar Jaiswal को सीबीआई का नया डायरेक्टर चुन लिया गया है। अगले दो साल के लिए जायसवाल को सीबीआई का चीफ बनाया गया है। सुबोध जायसवाल उन्नीस सौ पिचासी बैच के आईपीएस अधिकारी हैं। Subodh Kumar Jaiswal को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में सोमवार को ही हाई लेवल मीटिंग में इसका फैसला लिया गया। इस कमेटी में भारत के chief justice N V Ramana और लोकसभा के विपक्ष के नेता अधीर रंजन चौधरी भी शामिल थे। CBI Director की दौड़ में उत्तर प्रदेश के D G P S H C Awasthi, S S B के डीजी कुमार राजेश चंद्रा और गृह मंत्रालय के विशेष सचिव वी एस के कुमोदी आगे चल रहे थे, लेकिन आखिरकार Subodh Kumar Jaiswal का नाम फाइनल कर लिया गया है और इस नाम से ही Sushant Singh Rajput के फैंस की भी उम्मीद बढ़ गई है, क्योंकि पिछले एक साल से यह केस Sushant Singh Rajput का केस सीबीआई के पास है, लेकिन सीबीआई ने अभी तक हमें यह नहीं बताया था कि आखिर सुशांत के साथ चौदह जून को क्या हुआ था। उस बात को लेकर पूरा एक साल होने जा रहा है अगले ही महीने, और इसलिए नए डायरेक्टर के आते ही सुशांत के फैंस को यह उम्मीद बढ़ गई है कि क्या इस केस में अब ये रफ्तार बढ़ेगी, क्या हमें पता चलेगा कि आखिर सुशांत के गुनहगार कौन है। दोस्तों, क्या कहना है आपका इस खबर को लेकर, कमेंट करके अपनी राय जरूर बताइए।